अब ये सब कहने का दौर नहीं है आठ बरस नौ बरस हो गया मुदी जी के सासन करते हुए किस जंग से सासन कर रहे हैं डेमोक्रेसी की किस तरह से सेवा कर रहे हैं इडी का किस तरह से इस्तमाल कर रहे हैं ये सब के सामने है और इन बैयानों का कोई असर जो है नहीं पढ़ने वाला है इसलिए हमको ऐसा लगता है कि जो लोग लोग तंत्र को बचाना चाहते हैं जो लोग समिधान को बचाना चाहते हैं जो देश में जो नफरत की राजनी ठोर ही है उसको खतम करना चाहते हैं जो हिंसा जिस जंग से फैल रहिए उसको रोकना चाहते हैं यह ने नरेंद्र पंदरगा है गुजरात में वहां हजारों करोड का अफीम जो है पर आमद हुआ अलग अलग समय पर और किसी को पता नहीं चला कि अफीम कहां आया और कहां गया यह हालत रही है सारा पंदरगा सारा हवाई एड़ा बिजली कर खाना सब कुछ लिए बिल outtaकर का रही है अभी बिघाया कि इनज गया संगमा की तहीं उसको चुनाव की शुकंगा चुनातव कि अभियान के दर्मियान नरेद्रमोदिय हो रमीत सहाध मेसा दोनों भूठ्चल सरकार को कह रहा रही थे और आज जो है उस में सामिल हो गए उसको certificate दे दिया इस तरह की रादीत हो रही है देश में अभी पार्लियामेंट को किस जंग से बने रिजंडेंट किया जाए निरत्तक उसको बनाया जाए इसके लिए धंकर साहब को बैठा दिया है आप देखिए का आप जो है राहुल गांधी की मेंबरी ख अपर्टी निधा का बयाना और खुढ धंकर ने कहा पहले धंकर ने पहले बैयान दिया देश के बाहर जो है देश का अफमान Mount ie. अपर भी आप चाहिएगा कि जो बेपट्री दिखाई दे रहा है सब कुछ उसा पट्री पर आ जाएगा हमको लगता है कि यह हसीन सपना देखना है मुंगेरी लाल वाला जो सपना कालाता है इसलिए मैदान में उतरना पड़ेगा और सब लोगों को हम तो कहेंगे कि लालू जादों भ कहने से कि हां साब घर में बच्चों के साथ और बच्चीयों के साथ हम बचाना चाहते हैं लालू जादों को इसलिए कि लालू जादों खड़े हैं कहना मैं यह जो लोगतंत्र की हत्या की जा रही है उसके खिलाब जो है खड़ा सरेंडर नहीं किया है इसलिए हम लालू ज तो ठीक है लेकिन कहां हो रहा है अगर ऐसा होता तो नर्यंद्र मोदी को भी भरना पड़ता अदानी को भी भरना पड़ता जिस संगमा को आप भ्रस्वतम कह रहें उच्को भी भरना पड़ता है मत विश्वास सर्मा जो जिनके उपर कितने तरह कारोब था आज मुख मंतरी पंके राज कर रहें उन्होंने जैसा किया वैसा भोगना तो नहीं पड़ा तो हम भी चाहते हैं भारती जनतापार्दी जो कह रही है कि जो जैसा करेगा उसको बढ़ना पड़ेगा यह इमांदारी के साथ देश में लागू हो जाए हम उसका सवागत करेंगे लेकिन ऐसा नहीं कि हम जो है बने बांक में टुबए हुए और आप दूद के धुले में हुए और सब एक ही काम कर रहे हैं